So hello friends and welcome to a very important video. So friends, अगर आप TRADING करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, बिकॉज आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मार्केट ओपन होने से पहले आपको कौन से पांच बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होमवर्क करनी चाहिए। देखिए गाइस, आप हम लोग मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, जब TRADING स्टार्ट करते हैं तो रैंडम बाइंग सेलिंग करते हैं। जैसे ही ग्रीन कैंडल बनी बाइंग किया, मार्केट ओपन होने के बाद रेड बनी तो सेल किया, किसी के कहने पे बाइंग किया, किसी कहने के पे सेल किया, बट प्रॉफिट नहीं होता है। आज की वीडियो में आपको कंप्लीट करने के बाद ये चीज़ क्लियर होने वाला है कि मार्केट कहाँ पे ओपन होगा, कहाँ पे support है, ग्लोबल मार्केट क्या बोल रहे हैं, option chain क्या बोल रही है, मेरा प्राइस एक्शन प्लान क्या बता रहा है, चार्ट एनालिसिस कैसे करना है, ट्रेंड लाइन कहाँ पे आ रही है। मार्केट ओपन होने से पहले ही 70-80% काम आपका क्लियर हो चुका होगा। हर प्रोफेशनल ट्रेडर एक बहुत ही बढ़िया pre-market analysis करके आता है। वहीं पे मेच्योर ट्रेडर क्या करता है, मार्केट ओपन होने के बाद रैंडम बेस्ड TRADING चालू करता है। अगर आपको उन 5% में आना है, 95% को छोड़ के, तो ये वीडियो पूरा देखिएगा। मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ, मुझे पूरा भरोसा है आपका पूरा माइंड अलग तरीके से ट्रेड करने वाला है और आपको बहुत बढ़िया इंप्रूवमेंट आपकी TRADING में देखने को मिलेगी। दो तरीके की जनता है TRADING में, स्टॉक मार्केट में, 5% एंड 95%। 95% जनता लॉस करती है, 5% जनता प्रॉफिट बनाती है। आइडिया TRADING में आइडिया एक चीज़ होती है, ट्रेड करूँगा, खुद का बॉस बनूंगा, खुद का हीरो रहूँगा, किसी के अंदर जॉब करने की ज़रूरत नहीं है, आ, गोवा बीच पे जाके TRADING करूँगा। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे प्लान होते हैं। प्लान अच्छे हैं, प्लान में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट प्लान के साथ एक चीज़ और ऐड होती है, वो होती है प्लान प्लस प्रोसेस। प्रोसेस भी आपको ऐड करनी पड़ेगी। pre-market analysis में कैसे काम करना है, जर्नल कैसे मेंटेन करना है, कौन सी स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है, क्या माइंडसेट होना चाहिए, ये कोई नहीं करना चाहते। इसीलिए 5% लोग प्रॉफिट करते हैं, 95% लोग लॉस करते हैं। बट ये वीडियो आपको उन 5% में कहीं ना कहीं लाने वाली है। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक चीज़ और, मार्केट ओपन होने से पहले आप क्या देखते हैं डेफिनेटली कमेंट करके बताइएगा। मैं सभी लोगों का माइंडसेट जानना चाहता हूँ, जितने लोग वीडियो देखेंगे सभी लोग बताएं आप मार्केट ओपन होने से पहले क्या देखते हैं। इसके अलावा हम लोग कायम रहेगा एटलीस्ट 10,000 लाइक। सभी लोग एक एक से दो दो जन को इस वीडियो को शेयर करेंगे। वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, एक हफ्ता लगा इस वीडियो को पूरा प्लान करने में। वीडियो थोड़ी सी लंबी है बट उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। प्लीज़ वीडियो को देखिएगा एंड आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो चलिएगा स्क्रीन पे चलते हैं। Thank you. तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग स्टेप वाइज पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखने वाले हैं जो हर एक प्रोफेशनल ट्रेडर को, अगर आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं तो इन पांच पॉइंट को मार्केट ओपन होने से पहले देखना ही चाहिए। स्टेप वाइज बताऊंगा कैसे यूज़ करना है, कैसे आपको वो बेनिफिट करेगा। ध्यान से देखिएगा। मैं सजेस्ट करूंगा कि एक कॉपी एंड पेन लेके अगर आप नोट डाउन करते हैं रफली तो आपको और बढ़िया रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। ठीक है गाइस, तो देखिए फ्रेंड्स, पहला पॉइंट आता है और डेफिनेटली होगा हम लोगों का ग्लोबल मार्केट्स। ग्लोबल मार्केट का मतलब क्या है, यूरोपियन मार्केट्स कहाँ पे हैं, एशियन मार्केट्स कहाँ पे हैं, यूएस के मार्केट कहाँ पे है, बिकॉज देखिए सारा जो स्टॉक मार्केट है सभी मार्केट्स एक दूसरे से रिलेटेड है। अगर सभी मार्केट पॉजिटिव होंगे तो कहीं ना कहीं इंडियन मार्केट्स, हमारा मार्केट भी पॉजिटिव होगा। सभी मार्केट निगेटिव होंगे तो हमारा मार्केट भी निगेटिव होगा। बट कुछ स्पेसिफिक चीज़ें हैं जो बहुत लोगों को नहीं पता है, तो मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ग्लोबल मार्केट को दो तरीके से हम लोग डिवाइड करेंगे। पहला हो गया आपका यूएस मार्केट, दूसरा हो गया आपका एशियन मार्केट। इन दो चीज़ों में हम कैटेगराइज करेंगे। हम लोग का market maximum time US market and Asian market से इंपैक्ट होता है। आप कैसे चेक करेंगे आपको मैं पहले बताने जा रहा हूँ। आपको बस एक वेबसाइट पे जाना है, गूगल पे जाके आपको टाइप करना है ग्लोबल मार्केट, ठीक है। आप जैसे ही ग्लोबल मार्केट टाइप करेंगे पहले लिंक आती है मनी कंट्रोल की, और डेफिनेटली हमें मनी कंट्रोल की ही लिंक यूज़ करनी है। जैसे ही मैं ओपन करूँगा यहाँ पे आपको सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब इसको प्लीज़ थोड़ा ध्यान से समझिएगा, ये वीडियो आज के बाद आपके लॉसेस बहुत कम होने वाले हैं। आपको प्लान होगा, पहले से ही पता होगा कि मुझे मार्केट में किधर ट्रेड लेना है। पता चला मार्केट ओपन हुआ और रैंडम बेस पे ट्रेडिंग चालू होती है, मार्केट ग्रीन बना तो कॉल ले लिया, रेड बना तो पुट लिया, ओवरऑल लॉस में चले गए, ठीक है। तो ट्रैपिंग हो जाती है। तो यहाँ पे आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा गिफ्ट निफ्टी को। गिफ्ट निफ्टी क्या है अगर आपको नहीं पता है, पहले एक नाम था एस जी एक्स निफ्टी, उसी का नाम चेंज करके कर दिया गया है गिफ्ट निफ्टी। इसको हम कैसे निफ्टी के तरीके से यूज़ करेंगे ट्रेड करने के लिए, ध्यान से समझिए। मार्केट नौ पंद्रह पे ओपन होता है, आपको सेवन थर्टी पे आना है या फिर सेवन थर्टी के बाद सुबह साढ़े सात बजे के बाद आना है और इसको एक बार चेक इन करना है, ठीक है। अगर ये निगेटिव है, ठीक है, अगर ये निगेटिव है, ठीक, डाउन साइड का है, तो मान के चले कि हम लोग का मार्केट भी लगभग डाउन साइड ओपन होने वाला है। अगर ये पॉजिटिव है गिफ्ट निफ्टी, मैक्सिमम टाइम, हमेशा गारंटी नहीं है, trading is all about probability game, sixty, seventy, eighty, ninety percent भी अगर आपकी एक्यूरेसी है तो बहुत बढ़िया है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी किसी की नहीं होती है। अगर गिफ्ट निफ्टी आपका पॉजिटिव है तो मैक्सिमम टाइम हम लोगों का मार्केट भी पॉजिटिव ओपन हुआ होते हुए दिखेगा आपको, लेकिन साढ़े सात बजे के बाद देखना है। तो गाइज दूसरा तरीका होगा आप लोगों को एस जी एक्स निफ्टी मतलब गिफ्ट निफ्टी का निफ्टी के करे, साथ करे, मतलब रिलेशन करने के लिए उसका होगा कि आपको एस जी एक्स निफ्टी या फिर गिफ्ट निफ्टी का चार्ट ओपन करना है। कैसे ओपन करेंगे मैं आपको बताता हूँ। आप गूगल पे जाके सर्च करेंगे ना एस जी एक्स निफ्टी या फिर gift Nifty chart in trading view, तो आप ट्रेडिंग व्यू में फ्री, फ्री रजिस्टर कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे चार्ट ओपन कर सकते हैं। तो ये गिफ्ट निफ्टी का फिफ्टीन मिनट, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट है। हम लोग का मार्केट कितने बजे क्लोज होता है? तो गाइस हम लोग का मार्केट क्लोज होता है साढ़े तीन बजे। अब एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ इंटरेस्टिंग, अगर आप देखेंगे तो साढ़े तीन बजे हम लोग का मार्केट ओपन होता है। जैसे हम लोग ट्वेल्थ और थर्टीन्थ का रिलेशन रखते हैं, बारह अक्टूबर और तेरह अक्टूबर का। तो बारह अक्टूबर को मैं साढ़े तीन बजे मार्केट बंद हुआ, यहाँ पे मार्केट बंद हुआ, मैंने मार्क किया। और जैसा मैंने बताया कि साढ़े सात आठ बजे आके आपको सुबह मार्केट को देखना है गिफ्ट निफ्टी के चार्ट को। तो अगले दिन हम लोग तेरह अक्टूबर को आते हैं और तेरह अक्टूबर को मैं आके देखता हूँ आपका आठ बजे का चार्ट। तो आठ बजे का चार्ट मान लीजिए साढ़े सात से आठ, तेरह अक्टूबर का चार्ट हो गया ये, इसको मैं मार्क कर देता हूँ। तेरह अक्टूबर का आठ बजे का चार्ट हो गया ये वाला, ठीक है। तो अगर आप डिफरेंस देखेंगे, अगर मैं आपको डिफरेंस दिखाऊंगा यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक, तो लगभग एक सौ 160 से 165 पॉइंट का डिफरेंस है। तो आपको ये मान के चलना है कि इतना बड़ा जो गैप डाउन हुआ है, मतलब इतना बड़ा जो रैली मिली है, ये कहीं ना कहीं हमारे इंडेक्स में भी देखने को मिलेगी। तो आठ बजे है आपका मार्केट, नौ बजे ओपन होगा, तो आपको कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे बारह अक्टूबर से तेरह अक्टूबर के बीच में, तो देखिए मार्केट लगभग आपका 116 से 120 पॉइंट गैप डाउन भी हुआ है, सेम रिलेशन हुआ है। तो दो तरीके से, या तो आप मनी कंट्रोल की वेबसाइट से देखें या फिर आप ट्रेडिंग व्यू के चार्ट से भी एक चार्ट का एनालिसिस करके भी निफ्टी का एनालिसिस कर सकते हैं। तो पहला हो गया आपको गिफ्ट निफ्टी देखना है, कैसे देखना है, मनी कंट्रोल एंड साथ में ट्रेडिंग व्यू की वेबसाइट से। दूसरा तरीका क्या है कि ये सब तो आपने देख लिया, एक सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है कि जब भी आप ट्रेड करेंगे तो US market and overall Asian markets and overall European market सबको एक बार थोड़ा सा देख लीजिए। जैसे अभी अगर सिचुएशन देखेंगे आप तो देखिए यूएस मार्केट भी डाउन है, अगर आप देखेंगे प्रीवियस टेन बढ़िया क्लोजिंग देखने को मिली डाउन साइड में, बेयरिश है यहाँ पे लिखा भी है। यहाँ पे भी देखेंगे अगर आप तो आपका यू यूरोपियन मार्केट भी डाउन है और ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो आपका एशियन मार्केट भी डाउन है। तो आप ये मान के चल सकते हैं कि मार्केट में अभी पैनिक सिचुएशन बनी हुई है, सारे मार्केट डाउन है, इसलिए आप भी डाउन साइड का प्लान कर सकते हैं। ये एक केवल तरीका है, ऐसा नहीं कि आप सुबह मार्केट ओपन होते ही आप सीधे बेचना चालू कर दिए, वो गलत हो जाएगा। सेम चीज़ वाइस इन वर्सा, अगर यूएस मार्केट पॉजिटिव है, यूरोपियन मार्केट भी पॉजिटिव है एंड एंड अगर आपका एशियन मार्केट भी पॉजिटिव है तो आप मान के चल सकते हैं कि आपका भी मार्केट पॉजिटिव हो सकता है। आप एक बायस्ड माइंडसेट रख सकते हैं। अब इसका मतलब नहीं कि बायस्ड हैं तो एकदम बाइंग ही करेंगे, पता चला मार्केट नीचे चलता जा रहा है और आप सेल कर ही नहीं रहे, नहीं, आप एक डिसीजन बना सकते हैं कि हाँ भैया मार्केट ऐसे ट्रेंड कर सकता है बिकॉज सभी मार्केट पॉजिटिव है, ठीक। उसके अलावा आप क्या बोलते हैं, देखिए S G X Nifty sorry gift Nifty को देखना बहुत जरूरी, तो इसको आप डेफिनेटली ट्रैक कीजिएगा। तो पहला होमवर्क हो गया आपका ग्लोबल मार्केट का, जो मैंने आपको ओवरऑल क्लियर कट कर दिया। तो पहला आपको करना होगा ग्लोबल मार्केट चेक। अब दूसरा होमवर्क हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए गाइस, दूसरा भी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा कि जितनी आ, आप TRADING करते हैं जिस भी सेक्टर में, आपको कुछ न्यूज़ को ट्रैक करना पड़ेगा। दो तरह की ट्रैक न्यूज़ होती है, एक होती है ग्लोबल न्यूज़, ठीक है, और दूसरी होती है आपकी कौन सी, लोकल इंडियन, हमारे देश की न्यूज़, ठीक है। ये दोनों आपको ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है। ग्लोबल मार्केट में डेफिनेटली आप मान के चलिए कि यूएस मार्केट की न्यूज़ ट्रैक करना थोड़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप ट्रैक कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए फेड की कोई पॉलिसी आई, ठीक है, फेड की कोई कोई पॉलिसी आई, उन्होंने रेट हाइक कर दिया, ठीक है, रेट कम कर दिया। खुदा ना खास्ता आजकल देखते हैं, आजकल वॉर भी बहुत चल रहा है, कहीं वॉर चल रहा है, इसराइल का भी वॉर चल रहा है, इन सब चीज़ों से भी मार्केट इंपैक्ट होता है। तो इन सब, जैसे कोई इन्फ्लेशन का डेटा आया, ठीक है, यूएस मार्केट में किसी मेजर कंपनी का रिजल्ट आ गया, जैसे क्या बोलते हैं एप्पल का रिजल्ट आया, ये सब, तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा आपको ट्रैक करना है मैक्रो लेवल्स पे। मैक्रो लेवल पे ही आपको ट्रैक करना ट्रैक करना होगा, बिकॉज स्पेसिफिक जाएंगे तो उतना आपको हेल्प होगा नहीं। एक ग्लोबल मार्केट में बस आपको ये समझना है कि ये क्या इंपैक्ट कर सकता है, आप कैसे ट्रैक करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए गाइस, कुछ वेबसाइट्स हैं। पहला होगा ग्लोबल मार्केट ट्रैक करने के लिए मनी कंट्रोल आप यूज़ कर सकते हैं, दूसरा आप इन्वेस्टिंग डॉट कॉम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप ब्लूमबर्ग का भी क्विंट, इसके अलावा ब्लूमबर्ग को भी यूज़ कर सकते हैं, ब्लूमबर्ग पे भी आपको बढ़िया न्यूज़ मिल जाती है। इसके अलावा भी बहुत सारे सोर्सेज हैं। जैसे अभी मैं मान लीजिए आपको इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे ले चलता हूँ, investing dot com, investing dot com आप गूगल पे सर्च कीजिए। तो गाइज़ आपको पहली वेबसाइट खोलनी पड़ेगी इन्वेस्टिंग डॉट कॉम की। जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पे देखिए आप साइन अप कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए Microsoft welcome Activision Blizzard and their terms of to terms to teams to Xbox, ठीक है। U S S C will not approve code, ये सब जितनी न्यूज़ है, जी ट्वेंटी की न्यूज़ जो कि डेफिनेटली हमारे रिलेटेड है, तो ये सब न्यूज़ आप यहाँ से ट्रैक कर सकते हैं। Definitely E D arrest three I P O scams of tech skill solution limited, तो ये सब थोड़े बहुत, अब देखिए स्टॉक रिलेटेड मत जाइएगा। आपको क्या करना है, स्टॉक रिलेटेड अगर आप जाते हैं तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं, बट आपको ओवरऑल अगर निफ्टी बैंक निफ्टी या फिर उसमें ट्रेड करते हैं तो आपको वो न्यूज़ देखनी है जो ग्लोबली इंपैक्ट कर सकती है मार्केट को। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये देखिए Nifty closes lower in volatile trade, इसको आप ट्रैक कर सकते हैं। निफ्टी ब्रेक्स की hurdle but trend to turn sideways, इसको आप ट्रैक कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को आप ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। एक बार आप डाउ जोन्स में जाके भी ट्रैक कर सकते हैं, डाउ जोन्स में क्या क्या है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेजर इंडाइसेस, जैसे यहाँ पे मेजर इंडाइसेस बन के आ रहा है, तो यहाँ पे से आप देख सकते हैं पूरे वर्ल्ड के मार्केट को एक साथ में ही देख सकते हैं, तो ये भी आपके लिए फ़ायदा है, ठीक है। ओवरऑल बहुत सारी चीज़ें हैं, डेफिनेटली एक वीडियो में नहीं बता सकता हूँ, अलग स्पेसिफिक वीडियो अगर डेफिनेटली आप रिकमेंड करेंगे, मतलब आप डिमांड करेंगे तो मैं डेफिनेटली अलग वीडियो बना दूंगा। बट ये बहुत आसान है, आप डेफिनेटली एक दो बार रिफ्रेश मतलब गो थ्रू करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब इसका रिलेशन क्या है, जैसे पता चला कि आपको यूएस मार्केट में क्या बोलते हैं, यूएस मार्केट क्रैश हो गया, कोई निगेटिव न्यूज़ आ गई, तो मैक्सिमम चांस है कि हम लोग का मार्केट भी क्रैश होने वाला है, ठीक है, क्रैश होगा। अगर यूएस मार्केट में कोई पॉजिटिव रैली देखने को मिली तो हम लोग का मार्केट भी बढ़िया रैली दिखाएगा। तो इस दिन आप क्या कर सकते हैं, आप एक बढ़िया माइंडसेट बिल्ड करके बड़े प्रॉफिट कैप्चर कर सकते हैं। तो ये हो गया हम लोग का गाइस ग्लोबल मार्केट में कैसे न्यूज़ को ट्रैक करना है। दूसरा हो गया आपका इंडियन मार्केट। तो इंडियन मार्केट के लिए तो सबसे बढ़िया मैं बताऊँ तो आपके लिए दो वेबसाइट्स हैं। पहला हो गया हम लोग का मनी कंट्रोल, जो पर्सनली मैं भी यूज़ करता हूँ, मनी कंट्रोल आप यूज़ कर सकते हैं, और साथ में आप यूज़ कर सकते हैं इकोनॉमिक टाइम्स। इकोनॉमिक टाइम्स पहले यूज़ करता था, अभी नहीं करता हूँ। मनी कंट्रोल पे आप सभी चीज़ें ट्रैक कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको गूगल पे आके टाइप करना है मनी कंट्रोल, ठीक है। मनी कंट्रोल जैसे ही टाइप करेंगे पहली लिंक आपने ओपन करनी है और यहाँ से आपको सभी चीज़ें, आप मार्केट्स में जाइएगा, यहाँ पे मार्केट का सेक्शन है, मार्केट पे आपने जैसे ही क्लिक किया, यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे इंडियन मार्केट के रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ है वो आपको यहाँ सब मिल जाएगी, मतलब सब डेली क्या बोलते हैं एनालिसिस बताते हैं ये लोग। इसके अलावा अगर मैं आपको एक बार और दिखाऊं, यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो टाटा मोटर्स स्टॉक स्पेसिफिक भी आपको न्यूज़ मिल जाएगी। तो ये सभी चीज़ें आप यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। इनका सबसे बढ़िया फीचर क्या है, मार्केट ओपन होने से पहले ये लोग बताते हैं कि टॉप टेन थिंग्स जिसको आपको कंसीडर करना चाहिए मार्केट ओपन होने से पहले। सुबह सुबह आर्टिकल आता है तो उसको आप डेफिनेटली एक बार चेक कर सकते हैं। वैसे अगर आपको प्रॉब्लम होती है इन सब चीज़ों को ट्रैक करने में तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ पे मैं खुद ही अगर आप देखेंगे तो चार्ट्स, Stock specific news, global market, F I I, N D I data सभी अपडेट करता रहता हूँ, तो इससे भी आपको फ़ायदा हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो आप टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी हमने डिस्कस कर लिया न्यूज़ रिलेटेड। अब न्यूज़ रिलेटेड इंडियन मार्केट में क्या है, जैसे मान लीजिए आरबीआई ने कोई पॉलिसी लाई जो मार्केट में कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट लाती है, तो मार्केट आपका रैली कर सकता है। तो अगर आपको पहले से ही पता है कि यार आज तो मार्केट में आरबीआई की पॉलिसी आई है, आज मार्केट में पॉजिटिविटी हो सकती है, तो मार्केट आज बढ़िया ट्रेंडिंग बन सकता है। किसी दिन पता चला कि मार्केट क्लोज हो गया, अगले दिन पता चला मार्केट ओपन होने से पहले कोई बहुत बड़ी न्यूज़ आ गई नेगेटिव रिलेटेड स्टॉक मार्केट के, तो आपको पता है, अब आप नहीं करे होंगे बैक टेस्ट, अब मतलब आपने होमवर्क नहीं किया होगा तो आपको नहीं पता होगा, ग्रीन कैंडल बनेगी, आपने ट्रेड ले लिया, मार्केट वहीं से नीचे गिर गया, ठीक। बट आपको अगर पता है कि नहीं निगेटिव न्यूज़ है तो आप बाइंग नहीं करोगे, आप परफेक्ट अपॉर्चुनिटी का वेट करोगे। तो ये सब चीज़ें आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स तीसरा पॉइंट आता है, and one of the most important point you must consider it in your trading homework. मतलब आप ट्रेड करने से पहले इसको जरूर देखेंगे। वैसे सभी इंपॉर्टेंट है बट ये भी इंपॉर्टेंट है। डेटा रीडिंग, डेटा रीडिंग में क्या आएगा, पीसीआर रेशियो, option chain के थ्रू support resistance निकालना, कहाँ पे ओआई ज़्यादा है, कहाँ पे ओआई कम है, कहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो सकती है, कहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग हो सकती है, सभी चीज़ें हैं। ध्यान से देखिएगा, बहुत लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, लोग लाइव मार्केट में ट्रैक करते हैं बट लोगों को ये नहीं पता है कि लाइव मार्केट ओपन होने से पहले भी आप डेटा रीडिंग के थ्रू बहुत बढ़िया होमवर्क करके मार्केट के स्ट्रक्चर को पकड़ सकते हैं। सभी प्रोफेशनल करते हैं, आपको भी आज से ये चीज़ क्लियर होने वाली है। तो देखिए कहाँ से देखेंगे, सिंपल है, option chain आप टाइप कीजिए, ठीक है, कुछ नहीं करना है, हम लोग सिंपल एनएसई की वेबसाइट का यूज़ करेंगे। option chain आपने ओपन किया। अब देखिए गाइस, यहाँ पे मैं निफ्टी का पहले चार्ट, निफ्टी का मैं सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पे फिर Nifty bank Nifty mid cap Nifty आप यूज़ कर सकते हैं, बट हम लोग निफ्टी में एनालिसिस करेंगे, ठीक है। एक्सपायरी आपने सेलेक्ट कर ली, अब अब फ्रंट एक्सपायरी आपने सेलेक्ट करनी है, जैसे नाइनटीन अभी कौन सी डेट तारीख है, फोर्टीन अक्टूबर चल रहा है, आज मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो नाइनटीन अक्टूबर की हम लोग एक्सपायरी लेने वाले हैं, बिकॉज आने वाली एक्सपायरी वही है। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ध्यान से देखिए कैसे आपको मार्केट ओपन होने से पहले option chain के थ्रू अपना एनालिसिस करना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, 19,750 के पास क्लोजिंग किया है, ठीक है, 19,750। option chain में आपको आना है, 19,751 पे है, आपको 19,750 का चार्ट दिख रहा है ना, ये वाला, बस कुछ नहीं करना है, इतना आसान बताऊंगा कि आपको मजा आ जाएगी। 200 पॉइंट ऊपर, ठीक है, 750 से कितना हो गया, 200 पॉइंट ऊपर 550, मतलब option chain में ऊपर मतलब रियलिटी में नीचे, और 200 पॉइंट नीचे 19,700 पे चला ना, 19,950, मतलब 400 पॉइंट ऊपर, सॉरी 200 पॉइंट ऊपर और 200 पॉइंट नीचे की रेंज आपको मार्क कर लेनी है। ये आपने मार्क किया। मैंने ऐसा क्यों बोला आपको ये रेंज मार्क करनी है, बिकॉज मैक्सिमम टाइम मार्केट जहाँ पे प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन क्लोज हुआ है उसके 200 पॉइंट ऊपर जाना बहुत मुश्किल है। जैसे अगर आज 19,750 पे है तो अगले दिन 19,750 से 19,950 के ऊपर नहीं जाने वाला है। हाँ कभी कभी जा सकता है, बट यार वो 10 में से 10 में से भी नहीं, पचास पचास में से 102 दिन जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है, जो चीज़ हमेशा होती है उस पर फोकस करना है।
अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि 19,750 पे तो चल रहा है। मार्केट ओपन होने से पहले आपको बस देखना है कि सबसे ज़्यादा कॉल राइटर्स कहाँ बैठे हुए हैं। तो 19,750 पे देखोगे तो 19,750 के ऊपर आइए तो 19,800 पे बहुत बढ़िया कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं। पुट राइटर्स कहाँ बैठे हुए हैं? 19,750 के ऊपर से देखेंगे तो उन्नीस हज़ार सात सौ पे बहुत बढ़िया पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। पुट राइटर्स का मतलब मार्केट क्या करेगा, वहाँ से support लेगा, ठीक है। ब्रेक होगा तो डेफिनेटली फॉल दिखा सकता है, बट मैक्सिमम चांस है मार्केट एक रेंज में चलता है तो सात सौ पच्चीस, सात सौ से एक support ले सकता है, because अच्छे खासे पुट राइटर्स बैठे हुए हैं। सेम कंडीशन 19,800 पे 1,25,000 कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, जो कि एक मार्केट वहाँ से रेजिस्टेंस ले सकता है और वहाँ से फॉल कर सकता है। अब ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। आप, आप क्या बोलते हैं, निफ्टी के चार्ट पे चलिए, 15 मिनट का आप टाइम फ्रेम खोलेंगे। अब आप देखिए 19,800, ये रहा 19,800 का लेवल, ठीक है। यहाँ पे आपने मार्क कर लिया। और कितना था, 19,700। 19,700 का लेवल कहाँ है? 19,700 का लेवल है आपका यहाँ पे, ठीक है, लगभग यहाँ पे, ठीक। अब थोड़ा सा एक चीज़ आपको ध्यान समझनी पड़ेगी। देखिए अगर आप ये एनालिसिस करके आए होते तो मार्केट देखिए यहाँ से ब्रेकआउट किया, ऊपर गया, देखिए यहीं पे सीधे 19,700 का, सॉरी 19,800 का एक रेजिस्टेंस था और देखिए मार्केट वहीं से एक बढ़िया फॉल दिखाया है, सामने से एक ट्रेंड लाइन भी आ रही थी। तो यहाँ पे आप रिवर्सल प्लान कर सकते थे, जो कि अगर आप option chain use किए होते मार्केट ओपन होने से पहले तो आपको पहले से क्लियर होता। सेम चीज़ 19,700 है ना, ठीक है, थोड़ा सा नीचे ले आओ क्योंकि एग्जैक्ट support यहाँ पे निकल के आ रहा है। कभी कभी क्या होता है option chain के साथ चार्ट पे भी एनालिसिस करना पड़ता है, बस ऐसा नहीं कि option chain ही देख रहे हैं, नहीं, थोड़ा सा नीचे आइए क्योंकि Price Action के साथ option chain अगर कंबाइन करते हैं तो आपके अल्टीमेट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यहाँ से देखिए मार्केट ऊपर गया, रिट्रेसमेंट किया, यहाँ पे एक रेंज बनाई, यहाँ पे एक ट्रायंगुलर पैटर्न बना, यहाँ पे डेफिनेटली पहले support था। प्रीवियस के प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन देखेंगे तो यहीं पे क्लोजिंग हुई थी, मार्केट ने एक बढ़िया मारूबोजू कैंडल बनाई, ब्रेक किया, एंट्री यहाँ पे, और देखिए कितना बढ़िया रैली आपको देखने को मिला। सेम वहीं तक गया है जहाँ तक आपका option chain बना हुआ था। तो option chain में इंपॉर्टेंट सौ सौ पॉइंट, पचास पचास पॉइंट में जहाँ अच्छे खासे call writers and put writers बैठे हुए हैं, अगर उसको यूज़ करते हैं तो आप मार्केट के स्ट्रक्चर को बहुत आसानी से पकड़ सकते हैं। क्या करना है, मार्केट ओपन होने से पहले जिस मार्केट, जिस लेवल पे मार्केट चल रहा है उसके 200 पॉइंट ऊपर 200 पॉइंट नीचे के कॉल राइट मतलब call side and put side वाले लेवल्स को मार्क कर लेना है। जहाँ पे ज़्यादा call writers and put writers बैठे हैं वहाँ पे आपको लेवल्स मार्क कर लेने हैं, वो इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं आज के इंट्राडे के लिए। आप बिलीव नहीं करें इन सब चीज़ों के लिए लोग आपसे मंथली का, बस इन चीज़ों के करने के लिए आपसे मंथली का पच्चीस तीस पच्चीस पाँच हज़ार रुपये चार्ज करते हैं, बट आप खुद भी ये कर सकते हैं, ठीक है। option chain में कुछ चीज़ें और भी हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें, इस वीडियो को बनाऊंगा तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं trading techstreet option chain, आपको बहुत बढ़िया से क्लियर हो जाएगा। एक और चीज़ होती है और उसको भी आपको ध्यान देना चाहिए डेटा में, वो है पीसीआर रेशियो। अगर आप मार्केट में ट्रेड करने आए हैं इसको भी ध्यान देना चाहिए because important point है।
पुट कॉल रेशियो, अगर आपको इसको जब भी आप ट्रेड करते हो इसको थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा। अगर आपका पीसीआर रेशियो वन है तो मान के मार्केट चलिए मान लीजिए आपका न्यूट्रल है, ठीक, 1.4 से ऊपर है, 1.4 1.3 एवरेज मान के चलिए, तो आपका मार्केट पॉजिटिव है, ठीक है। अगर आपका मार्केट 0.9 0.8 से नीचे है, ठीक है, तो मान के चलिए मार्केट आपका बेयरिश सेंटीमेंट में है। बट हाँ 0.6 चला आया तो मान के चलिए एग्रेसिव बेयरिश है, रिवर्सल भी मार सकता है, ओवरसोल्ड हो चुका है। सेम चीज़ अगर 1.5 के ऊपर पीसीआर रेशियो चल रहा है, एग्रेसिव बुलिश है, दबड़ा के लेंगे, लॉस हो सकता है, क्या करिए, वेट कीजिए, मे बी रिवर्सल वहाँ से हो सकता है। तो पीसीआर रेशियो को भी आप यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स है, सेंसिबल आप देख सकते हैं, ऑप्स्टा देख सकते हैं, ये एक्सटर्नल वेबसाइट से आप यहाँ से भी क्या बोलते हैं ट्रैक कर सकते हैं, फ्री में है तो आपको फ़ायदा होगा, ठीक है गाइस। सभी चीज़ें फ्री में बता रहा हूँ, आप चाहें तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। लाइव भी आता हूँ मैं डेली, तो आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक चीज़ और है, हम लोग का एक लर्निंग ग्रुप है, फ्री है, यहाँ पे बहुत सारे ट्रेड्स, बहुत सारे आइडियाज़ मैं फ्री में देता हूँ, just for learning purpose. Chart दिया, अपडेट किया, यहाँ पे देखिए ट्रायंगुलर पैटर्न अपडेट किया, तो ये सब चीज़ें वेबिनार्स भी रखता रहता हूँ रेगुलर इंटरवल्स पे, फ्री है, बस आपको अकाउंट ओपन करना है, डिस्क्रिप्शन में फंड ऐड करना है और फंड ऐड करने के बाद ट्रेड कीजिए। आप हमें व्हाट्सएप कीजिए seven nine eight five two four six zero six zero, आपको हम लोग लर्निंग ग्रुप में ऐड कर देंगे, साथ में हम लोग आपको फ्री कोर्स भी दे देंगे, स्ट्रैटेजीज कोर्स, option trading है, जिससे कि आप बढ़िया तरीके से TRADING कर सकते हैं, फ्री है, कोई भी चार्ज नहीं है। तो ये तो हो गया गाइस डेटा एनालिसिस। अब जो चौथा पॉइंट है, this is one of the most important topic, मतलब इसके बिना आप कुछ नहीं कर सकते हैं, इसको आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा। तो गाइस चौथा पॉइंट आता है चार्ट एनालिसिस। सब चीज़ें कर ली, ग्लोबल मार्केट हमने देख लिया, ठीक है, न्यूज़ भी ट्रैक कर ली, ठीक है, डेटा भी सब चेक कर लिया, बट जब तक हम लोग चार्ट पे टाइम नहीं देंगे, चार्ट हमें क्लियर नहीं होगा, तब तक आपका कुछ भी चीज़ सही नहीं होने वाला है। सो, अगर इन पांचों पॉइंट्स में पांचों पॉइंट डेफिनेटली बताऊंगा, अगर इन पांच पॉइंट पांच पॉइंट में मुझसे पूछेंगे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है जिसका वेटेज ज़्यादा है, तो वो होगा आपका चार्ट पे एनालिसिस। कैसे करेंगे, मैं कैसे करता हूँ, हर प्रोफेशनल ट्रेडर कैसे करता है, ध्यान से देखिएगा, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिएगा इस चार्ट पे कैसे एनालिसिस करना है, मैं निफ्टी का एग्जांपल रखूंगा। पहले तो आपको एक कंसेप्ट समझना पड़ेगा, उस कंसेप्ट का नाम होता है top down analysis. Top down बोल सकते हैं, टॉप बॉटम बोल सकते हैं, हायर टाइम फ्रेम एनालिसिस भी बोल सकते हैं, जो भी मन करे उसके बोलिए, समझने से मतलब है। इसमें क्या है कि पहले आप बड़े टाइम फ्रेम में जाते हैं, फिर उसको एनालिसिस करने के बाद छोटे टाइम फ्रेम में चले जाते हैं। पहले हम लोग टाइम फ्रेम देखेंगे डेली का। डेली के ट्रेंड में, डेली के स्ट्रक्चर में मार्केट कहाँ ट्रेड कर रहा है। अगर आप देखेंगे मार्केट का ट्रेंड डेफिनेटली पॉजिटिव है, बट पिछले 10 से 20 दिन का अगर आप ट्रेंड देखते हैं, इंट्राडे करते हैं, इंट्राडे अगर आप TRADING करते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में अगर आप पिछले 15 से 20 दिन का टाइम फ्रेम देखते हैं तो बहुत है। अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल मार्केट डाउन साइड है, डाउन साइड बना है, बट यहाँ पे देखेंगे डेफिनेटली तो एक बहुत बढ़िया रेंज बनी हुई है, ठीक है। तो इसको ध्यान देने वाला है कि इस रेंज में है, मतलब क्या है, अगर आप जाके देखेंगे अक्टूबर मंथ में तो मार्केट बहुत ज़्यादा साइडवेज भी रहा है। लो ऑप्शन बायर को डेफिनेटली बहुत प्रॉब्लम हुई है, ऑप्शन सेलर्स को फ़ायदा हुआ है, और जो लोग मोमेंटम मतलब फ्यूचर में ट्रेड करते हैं उनके लिए फ़ायदा है। I assume maximum लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं, मैं भी करता हूँ, तो हम अपनी ही बात करेंगे, ठीक है। तो ये देखें तो यहाँ पे आपको क्लियर है कि यार यहाँ पे एक रेंज में मार्केट ट्रेड कर रहा है। ऊपर से देखेंगे तो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में, प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन की डेली की कैंडल आप देख लीजिए, ग्रीन कैंडल बनी है, मतलब कहीं ना कहीं एक बुलिश मोमेंटम है। बट स्टिल अगर आप देखेंगे, थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो थोड़ा सा मारूबोजू नहीं बनी है। जैसे ये वाली ग्रीन एक परफेक्ट बनी थी, ये वाली भी ग्रीन परफेक्ट है, ये उतनी ग्रीन नहीं है, ऊपर से जाके एक रिजेक्शन देखने को मिला है, मतलब लास्ट में कहीं ना कहीं सेल ऑफ देखने को मिला है। तो ये हो गया आपका डेली का एनालिसिस। अब इसको आप क्या करेंगे, आपको बस क्या करना है, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में आना है। फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट होगा अगर आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करना है। एक रेजिस्टेंस आपका यहाँ पे बना हुआ है, आपने मार्क कर लिया, ठीक है। इसके अलावा एक सपोर्ट आपका कहाँ पे बना हुआ है, कुछ दिन पहले से जाके आप देख सकते हैं, एक सपोर्ट मार्केट में यहाँ पे बना हुआ है। जो पहले का रेजिस्टेंस था वो डेफिनेटली अब सपोर्ट का काम करेगा। देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ, कितनी बढ़िया रैली देखने को मिली, नेक्स्ट रेजिस्टेंस तक गया, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप मार्क करेंगे। इसके अलावा कुछ चीज़ें मैं आपको और दिखाता हूँ कैसे मार्क करना है। एक सपोर्ट यहाँ पे है, इसको आप मार्क कर लीजिए, ठीक है। उसके अलावा बस ठीक है, इतना बहुत है आपके लिए, अच्छा है। एक रेंज यहाँ पे भी बनी है, सब रेंज को मार्क कर लीजिए, आपके लिए फ़ायदा होगा। एक रेंज छोटी सी यहाँ पे, कलर आप डिफरेंट डेफिनेटली चेंज करके अप्लाई कर सकते हैं। ये सब चीज़ें हो गई। अब आपको सब पता है। अब अगर आप कल आएंगे इंट्राडे में, जैसे मान लीजिए मंडे को मार्केट ओपन होता है, तो मुझे सभी चीज़ें पता है, option chain भी पता है कि नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड पे बहुत बढ़िया कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, मार्केट वहाँ से फॉल कर सकता है। तो अगर मार्केट कहीं ओपन यहाँ पे होता है, ठीक है, तो यहाँ पे पॉज लेता है तो यहाँ से फ्री फॉल दिखा सकता है, सामने रेजिस्टेंस भी बना हुआ है, ठीक है। अगर इसके ऊपर भी गैप ओपन होता है, सस्टेन करता है, तो शॉर्ट कवरिंग में, ठीक है, क्योंकि ये लेवल सस्टेन कर गया इसके ऊपर, शॉर्ट कवरिंग में एक बढ़िया रैली अपसाइड की देखने को मिल सकती है। अगर सस्टेन नहीं किया, फॉल किया, इस रेंज में आ गया, जैसे मान लीजिए यहाँ पे ओपन हुआ, नीचे आया, तो इस रेंज में आ गया, रेजिस्टेंस वाली रेंज में, सेल ऑफ मोड में आ गया, ऊपर जाके दोबारा जैसे ही करेगा रिट्रेसमेंट के बाद आप दोबारा पुट बाइंग कर सकते हैं या फिर सेल कर सकते हैं। एक चीज़ और, मार्केट अगर यहाँ पे ओपन होता है, इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा पॉज करके, तो यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आप टारगेट रख सकते हैं। मार्केट अगर यहाँ पे कहीं ओपन होता है, टाइम पास करेगा, तो यहाँ से ब्रेकआउट करेगा एक रेंज का, तो यहाँ तक एंड यहाँ तक जा सकता है। अगर इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन किया तो फिर बढ़िया नीचे भी डाउन साइड दिखा सकता है। तो ये सब चीज़ें आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। देखिए एक दिन में नहीं सीखेंगे, मैं आपको पहले बताऊँ, कोई भी कला, कोई भी स्किल, कोई भी आर्ट आप एक दिन में नहीं सीखेंगे जब तक आप कम से कम उसको एक महीने अप्लाई ना करें। इन सब चीज़ों को एक महीने अप्लाई कीजिए, मैं आपको हेल्प करूंगा। लर्निंग ग्रुप ज्वाइन कीजिए, फ्री में लाइव आता हूँ, ये सभी चीज़ें फ्री में बताऊंगा नौ बजे से तीन बजे तक, तो वहाँ से भी आप सीख सकते हैं। कमेंट करके बताइए कि आप मार्केट ओपन होने से होने से पहले स्पेसिफिक क्या एनालिसिस करते हैं, इसको भी आप डेफिनेटली कमेंट करके बताइए, हम देखते हैं कौन क्या क्या एनालिसिस करता है, ठीक है। तो ये हो गया गाइज हम लोगों का chart analysis, support resistance fifteen minute के टाइम फ्रेम में, साथ में option chain से आप लेवल कंफर्म कर चुके हैं। डेली टाइम फ्रेम एक बार चेक कर लीजिए, डेली टाइम फ्रेम में कौन सी कैंडल बनी है, साथ में कुछ कैंडलस्टिक्स पैटर्न भी आप देख सकते हैं, कुछ वीडियोस और हैं जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगी, मैं आपको दिखा देता हूं। तो गाइज अगर आप हमारे चैनल पे आएंगे तो जैसे एक वीडियो हो गई ये वाली, आ, क्या बोलते हैं, प्राइस एक्शन फुल कोर्स, इसको आपको देख लेना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा how to become profitable trader candlesticks course और कुछ स्ट्रेटजीज डाली हैं, scalping full course, how to trade with one lot, इन सभी वीडियोस की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा।
ये मार्केट ओपन होने के बाद की माइंडसेट है, मार्केट ओपन होने की पहला माइंडसेट मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान देनी पड़ेंगी। कभी-कभी क्या होता है कि आपने सभी चीज़ें प्लान करी और market huge gap up and gap down हो गया या फिर वो लेवल नहीं है, तो आपको लाइव मार्केट में भी अपने प्लान थोड़े बहुत बनाने सकते हैं। तो जो वीडियोज़ मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड करूँगा वो आपको लाइव मार्केट में डेफिनेटली हेल्प करेंगी। तो आई होप आपको चार्ट एनालिसिस क्लियर हो गया होगा गाइस। थोड़ा सा एक हेल्प कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, जिससे मैक्सिमम लोग जिनको प्रॉब्लम है TRADING में उनसे क्या बोलते हैं इस वीडियो से उनको डेफिनेटली हेल्प मिले। तो guys fifth and last point हम लोग आता है माई TRADING प्लान। अगर आपने, जैसा कि मैंने पहले भी बताया, अगर आप क्लास में देखेंगे तो हर, अ, जो लड़का टॉप करता है उसके पास एक बहुत बढ़िया प्लान होता है। TRADING भी सेम तरीके से है। TRADING में दो तरीके के लोग आते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सौ परसेंट जनता है, कैटेगराइज करूँगा, पाँच परसेंट जो खूब पैसा कमाते हैं, नाइन्टी फाइव परसेंट जो खूब पैसा कमाते हैं। इनका क्या है, इनको केवल प्लान पसंद है, ठीक है, प्रोसेस नहीं पसंद है, they don't like the process, ठीक। इनको दोनों पसंद है, प्लान भी पसंद है and they definitely apply the process, ठीक। प्रोसेस भी अप्लाई करना पड़ेगा। प्लान प्रोसेस में अंतर क्या है? प्लान ये है सब लोगों का कि मैं TRADING करूंगा, जॉब नहीं करूंगा, अपना बॉस खुद बनूंगा, गोवा में जाके TRADING करूंगा, खुद का मालिक खुद बनूंगा, किसी के पीछे बार्गेनिंग करने की जरूरत नहीं है, मगजमारी नहीं, ठीक है। ये सब तो अच्छा है भाई, चलो आपने जो स्किल डेवलप की बढ़िया है, बट प्रोसेस भी तो फॉलो करो, जर्नल मेंटेन कीजिए, pre market post market analysis कीजिए, लेवल्स पे वेट कीजिए, कहीं से सीखिए, टाइम दीजिए, ये सब चीज़ें कोई फॉलो नहीं करना चाहता है, बट ये फाइव परसेंट लोग फॉलो करते हैं और इसीलिए ये लोग प्रॉफिटेबल हैं और ये लोग लॉस करते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको क्लियर ये किया है कि कैसे आप प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं। लास्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माई TRADING प्लान, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये क्या है, नौ बज के सात मिनट पे आपका market pre open market settle हो जाता है, ठीक है। अब आपको ये पता है कि मार्केट कहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है। आपको ये पता है प्री मार्केट मतलब प्री ओपन मार्केट सेटल होने के बाद कि मार्केट आपका कहाँ पे ओपन हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है, निगेटिव हो रहा है। ग्लोबल मार्केट से आपको पता है कि ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट क्या है, support resistance levels आपको पता है, ठीक है। स्ट्रेटजीज की वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ चीज़ें और हैं, कॉपी में एक बार नोट कर लीजिए कि आप ओवरऑल कितने ट्रेड लेंगे। मेरा मानना है दो ट्रेड लेना चाहिए दिन में, अगर लगातार ट्रेड करते हैं दो ट्रेड, प्रॉफिट हो गया तो तीसरा कर सकते हो, बट दो ट्रेड लॉस के बाद ट्रेड मत कीजिए। कितना ट्रेड एक लॉस में होना चाहिए, मतलब कितना लॉस एक ट्रेड में होना चाहिए, उसका आपको डिफाइन होना चाहिए। कॉपी में एक बार लिख लेंगे, आपका सबकॉन्शियस माइंड बहुत अच्छे से काम करेगा। और अब मार्केट ओपन होने के बाद ऐसे नॉर्मल लोगों की प्रॉब्लम होती है, उनको पता ही नहीं करना क्या है, ये सभी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। तो ये सभी चीज़ें आप फॉलो करेंगे तो आपको, मैं सच बता रहा हूँ, एक महीने बाद बहुत बढ़िया तरीके से क्लियरिटी मिलने वाली है। नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों से आप आगे हैं और डेफिनेटली एक दो महीने बाद आप बहुत बढ़िया TRADING से प्रॉफिट निकाल रहे होंगे। आज की वीडियो में इतना ही था। एक बार फिर से मैं कंक्लूड कर देता हूँ। इसकी आज की वीडियो में हम लोगों ने कवर किया कि मार्केट ओपन होने से पहले अगर आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है, लॉस कम करने हैं, प्रॉफिट ज़्यादा करने हैं, हर प्रोफेशनल ट्रेडर जो करता है वो कौन से होमवर्क आपको करने हैं, तो वो मैंने हम लोगों ने इस वीडियो में डिस्कस किया। पहला होता है आपका ग्लोबल मार्केट। ग्लोबल मार्केट देखना है कि किधर मार्केट है, गिफ्ट निफ्टी को कैसे यूज़ करना है। दूसरा हम लोगों ने देखा news related items, global market news and local Indian market news कैसे ट्रैक करना है, ओवरऑल कंक्लूजन आप बना सकते हैं, ठीक है। तीसरा हम लोगों ने देखा डेटा एनालिसिस, option chain के थ्रू कैसे आप support resistance ओवरऑल प्लान निकाल सकते हैं, एंड साथ में option chain की एक वीडियो ऐड कर दूंगा। पीसीआर रेशियो हम लोगों ने देखा। उसके बाद हम लोगों ने चार्ट पैटर्न देखा, मतलब चार्ट रीडिंग करी कि कैसे आपको चार्ट रीडिंग करनी है डेली में, 15 मिनट में, उसके बाद 5 मिनट में। फिफ्थ में मैंने बताया आपको आपका trading plan, सब चीज़ें तो हैं, आप खुद क्या चाहते हो भी तो देखो कितना प्रॉफिट टारगेट है, कितना लॉस टारगेट है, मार्केट कहाँ पे ओपन हो रहा है, कौन सी स्ट्रेटजीज फॉलो करनी है, मार्केट अगर ओपन होने में कुछ अलग कर गया तो मुझे लाइव मार्केट में कैसे अप्रोच करना है, ये सभी चीज़ें हमने बताई। अगर वीडियो क्लियर हुई है, अच्छा लगा है, डेफिनेटली आपको हेल्प मिली है, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much guys for watching this video. हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Till then God bless you all. जय हिंद।